Forest utilization में अभी तक अपने चार वीडियो हो चुके थे और ये अपनी है पांचवी स्लाइड उसकी। इसमें हम बेसिकली डिस्कस करेंगे अपने माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। अब माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस से पहले आपको इस माइनर का जो सेंस है वो समझना बहुत ज़रूरी है। स्टार्टिंग में जब ब्रिटिश ने अपने जो फॉरेस्ट थे, इंडियन फॉरेस्ट थे, जब उन पर कब्जा किया तो उनके न, उन्होंने फॉरेस्ट जो प्रोड्यूस थे, जो फॉरेस्ट से रिसोर्सेज थे, उनकी ब्रॉडली दो टाइप की कैटेगरी बनाई, यानी कि दो बास्केट बनाई। एक बास्केट में उन चीज़ों को रखा जिनका कॉमर्शियल इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है, और वो क्या था? वो था अपना टिम्बर। और इसी टिम्बर के साथ में रख दिया गया बम्बू। क्यों? क्योंकि बम्बू का भी कॉमर्शियल इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा था। जैसे अगर अपने डेली लाइफ में देखा जाए तो ऐसा कुछ होता नहीं है जो बम्बू का कहीं न कहीं आपकी डेली लाइफ में कभी ना कभी बम्बू आ ही जाता है, और पूरी यूनिवर्सल है, मतलब पूरी इंडिया में पैन इंडिया इसका यूज किया जाता है। तो उन्होंने क्योंकि इसका कॉमर्शियल इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा था तो बम्बू को और टीक के मतलब जो टिम्बर थे उनको एक कैटेगरी बना दी जिसे बोला गया मेजर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। और इस पर उन्होंने अपना सोवरन राइट कर लिया, मतलब इस पर कोई भी उनसे बिना परमिशन के यूज नहीं कर सकता, बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर दिया गया। और जो दूसरी कैटेगरी थी इन्हें बोला गया माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस। ये एक टाइप से कॉमर्शियली थोड़ा कम इम्पोर्टेंट वाली चीज़ें थी। इनको इस टाइप से ये बोल दो कि उन्होंने ट्रैवल से बोल दिया है कि ठीक है आप इन प्रोडक्ट को एक्सट्रैक्ट करो जंगल से, बट आप बस हमें रॉयल्टी देते रहना। तो इस टाइप से दो कैटेगरी है, मेजर फॉरेस्ट प्रोड्यूस की और माइनर की। आपको याद होगा दो साल पहले जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने फॉरेस्ट एक्ट में थोड़ा चेंज किया था। वो अमेंडमेंट में क्या किया गया था कि जो बम्बू है उसको जो मेजर फॉरेस्ट प्रोड्यूस यानी कि टिम्बर की कैटेगरी में डाल दिया गया था, उसे टिम्बर से हटा करके ग्रासेस की कैटेगरी में डाल दिया गया। अब उस टाइम पे बहुत सारे जो लोग आए, इन्होंने अपने अपने मतलब बोला कि जो हमारे पॉलिसी मेकर हैं क्या वो बेवकूफ़ लोग हैं, उन्हें ये नहीं पता कि बम्बू ग्रास है, फिर भी उसे पेड़ों में डाल रखा है, मतलब टिम्बर वाले में कैटेगरी में डाल रखा है। तो वो उनके अपने आर्ग्यूमेंट है, लेकिन जो पॉलिसी में डले होते हैं तो वो कोई ऐसे नहीं, उनके पीछे कोई बहुत सारे रीज़न होते हैं जिन्होंने बनाया तो कुछ ना कुछ पर्पज़ होता है, इसलिए वो उधर डला था। अब हमने क्यों हटाया दो साल पहले? क्योंकि हम नेशनल बम्बू मिशन चला रहे हैं और वो नेशनल बम्बू मिशन जो है वो प्रमोट नहीं हो पा रहा है। ऐसी ये जो टिम्बर है जिस पे अभी गवर्नमेंट का जो रेस्ट्रिक्शन है वो भी देर इज़ पॉसिबल कि आगे जाके थोड़ा कम हो, क्योंकि हम जो एग्रो Forestry और सोशल Forestry को प्रमोट कर रहे हैं तो ये जो कैटेगरी है वो इसके रेस्ट्रिक्शन जो है, रेड टेपिज्म जो है वो कहीं ना कहीं हर्डल क्रिएट कर रहा है।
अब यहाँ पर अपने मेन मुद्दे पे आते हैं जो अपना टॉपिक है। इस टॉपिक में एक चेंज किया गया है ये कि आपको यहाँ बीच में कोई भी जो मीन्स जो क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है, उन्हें डिस्कस नहीं किया जाएगा। उसकी जगह क्या है कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक छः सात पेज की एक पीडीएफ मिल जाएगी। उस पीडीएफ में आपको ये सभी क्वेश्चन मिल जाएंगे। सेकंड थिंग, यहाँ पर जितने भी पॉइंट हैं जो इम्पोर्टेंट है उनके ऊपर इस टाइप की स्टार लगे होंगे। ये स्टार लगे हैं इसका मतलब वो बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, वो कहीं ना कहीं पहले भी आ चुके हैं और आते जाएंगे। तो आपको स्टार वाली चीज़ों को तो याद रखना ही रखना है। और थर्ड यह है कि इसमें मेरा काम ज़्यादा कम है, आपका काम ज़्यादा है, क्योंकि ये पूरा टॉपिक ही रट रट्टा मार है। अब इसमें जो सबसे पहली कैटेगरी आती है वो है फाइबर की। जंगल से हम सबसे ज़्यादा फाइबर कलेक्ट करते हैं। अब फाइबर जो है कलेक्ट करेंगे तब करेंगे, पहले तो हमें ये समझ में आना चाहिए कि फाइबर आखिर होता क्या है। तो प्लांट जो टिश्यू है उसमें बहुत सारे टाइप की सेल्स होती हैं, उन्हीं में एक सेल होती है स्क्लेरेनकाइमा। तो ये जो फाइबर है वो ये स्क्लेरेनकाइमेटस सेल्स की बनी हुई होती है। इनमें क्या होगा कि जैसे एक फाइबर ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है। ये फाइबर जैसे बताया था आपको कि इसके पॉइंटेड नोज मतलब पॉइंटेड एंड होंगे और इसमें पूरा लिग्निन का डिपोजिशन हो जाता है। तो ये डेड टिश्यू है। अब क्योंकि ये फाइबर जो है वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं किसके थ्रू, बीच में कुछ अदर चीज़ें होंगी जैसे कि सेलुलोज है, हेमी सेलुलोज है, कार्बोहाइड्रेट जैसी चीज़ें हैं, वो इन फाइबर को जोड़ के रखेंगी। तो इन फाइबर को अलग-अलग करने का तरीका, क्योंकि हमें तो अलग करना पड़ेगा तभी हम उनको यूज कर पाएंगे, तो अलग करने का जो तरीका है उसे बोलते हैं रेटिंग। इस पर कई बार क्वेश्चन पूछे जा चुका है कि आखिर रेटिंग है होती क्या है, मतलब फाइबर को सेपरेट करना या किसी प्लांट से जो फाइबर है उसे एक्सट्रैक्ट करने का जो मेथड है। अब रेटिंग दो टाइप की होती है, एक है नेचुरल और दूसरी है केमिकल। नेचुरल की बात की जाए तो ये वाला तरीका है, इसे हम काफ़ी वर्षों से लंबे टाइम से यूज करते आ रहे हैं, जिसमें क्या करते हैं कि हम जो पानी लेते हैं, कहीं पानी भर दिया और अपने जिस जिस कंपोनेंट से हमें जो फाइबर निकालने हैं उसे पानी में डुबा करके कुछ टाइम तक सड़ाते हैं। सड़ने से क्या होगा कि वो वहाँ पर जब सड़ेगा तो उसका जो बीच का कंटेंट था, जो लिग्न मीन्स जो सेलुलोज था, हेमिसेलुलोज जैसी जो चीज़ें थी, ये चीज़ें सड़ जाएंगी, बैक्टीरिया इन्हें कंज्यूम कर जाएंगे, लेकिन जो फाइबर है उसको नहीं करेंगे। तो इस टाइप से आपके पास फाइबर फाइबर रह जाएगा। गांव में देखा होगा लोग नदी नालों में जो दाब होता है सेकरा मूजा, उसे काट के दबा देते हैं और पाँच छः महीने उसी में दबा रहने देते हैं। तो वो यही करते हैं।
एक और क्वेश्चन आता है कि जो हम फाइ-, फाइबर जो कलेक्ट कर रहे हैं उनकी एक कैटेगरी और होती है जिसे हम बोलते हैं बास्ट फाइबर। बास्ट फाइबर या बास्ट जो टिश्यू होता है, बास्ट टिश्यू बोलते हैं फ्लोएम को। तो बास्ट फाइबर मतलब वो फाइबर जो हम फ्लोएम से एक्सट्रैक्ट करते हैं। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। अब यहाँ पर अपने पास दो ब्रॉड कैटेगरी आती है फाइबर की। एक वो फाइबर जो हम किसी स्टेम से कलेक्ट करते हैं और दूसरी वो कैटेगरी जहाँ हम फाइबर लीव्स वगैरह से कलेक्ट करेंगे। अगर स्टेम की बात की जाए, जहाँ पर हम फाइबर किसी प्लांट के स्टेम से कलेक्ट कर रहे हैं, तो इनमें सबसे पहला जो अक्सर एग्जाम में आ जाता है वो है अपना स्टरकुलिया यूरेंस। दूसरा है हार्डविकिया बिनाटा। ये जो हार्डविकिया बिनाटा है जिसे अंजन बोलते हैं, अंजन की लकड़ी वैसे भी थोड़ी रेड कलर की होती है, तो इससे जो फाइबर निकलते हैं वो रेड कलर के निकलते हैं। अब आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में दिया गया है कि जैसे रोप मेकिंग में ही है तो फाइबर निकालोगे तो देखो प्लांट फाइबर है, इनके कपड़े तो नहीं बनाओगे आप, तो क्या बनाओगे, जो घर में जो डेली यूज है, कारपेट बना रहा है, इधर उधर की चीज़ें हैं, ये सब बनाते हो, उन्हीं में यूज होंगे। तो यूज रख, याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आपको रखना क्या है, एक तो ये याद रखना है कि अगर आपसे ये पूछा गया कि स्टेम फाइबर मतलब स्टेम फाइबर किस प्लांट से मिलते हैं, क्वेश्चन ऐसे ही आएगा कि फाइबर जो स्टेम से मिलते हैं और उसमें ऑप्शन जो दिए गए होंगे उनमें से इन्हीं में से लिस्ट में से कोई एक प्लांट का दिया गया होगा। जैसे उसमें एक होता है जैसे कैलोट्रोपिस जाइजेंटिया, ये अपने जो मादर बोलते हैं इसे, ये वाला प्लांट, इससे भी निकलते हैं इसके स्टेम से। इसकी खासियत ये होती है कि इसके जो स्टेम फाइबर हैं वो साल्ट वाटर में भी अगर हम उन्हें यूज कर दें तो साल्ट, साल्टी वाटर में भी वो ख़राब नहीं होते हैं। इसमें एक होता है जैसे बोहोमेरिया नेविया, इससे जो फाइबर निकालते हैं उनको हम रेमी या रिया फाइबर के नाम से बोलते हैं। तो कई बार क्वेश्चन आ चुका है कि रिया फाइबर एक्सट्रैक्टेड बाय, तो वहाँ पर ऑप्शन में दिया गया होगा बोहोमेरिया नेविया। तो यहाँ पर जितने भी स्टार लगे हैं उसका मतलब है आपको ये याद रखना है कि जैसे अकेसिया ल्यूकोफिया है तो इसमें ये याद रखना है कि अकेसिया ल्यूकोफिया के जो स्टेम है उससे फाइबर निकालते हैं। मतलब आपको ये याद रखना है कि स्टेम फाइबर किससे कलेक्ट करेंगे और यहाँ पर चार पांच मिल जाएंगे। अब स्टेम के बाद दूसरी जो कैटेगरी आती है वो आती है लीफ फाइबर की, मतलब वो प्लांट जिनसे लीफ फाइबर निकाले जाते हैं। उनमें जो सबसे पहला इम्पोर्टेंट प्लांट है वो है कैरियोटा यूरेंस। कैरियोटा यूरेंस से जो फाइबर निकालते हैं उन्हें बोलते हैं किट्टुल फाइबर। क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि किट्टुल फाइबर किससे निकालते हैं और उसमें फिर नीचे चार पांच नाम दिए होंगे, या फिर क्वेश्चन इस टाइप का आएगा कि लीफ फाइबर मतलब फाइबर एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम लीव्स, और फिर कुछ भी प्लांट दे रखे होंगे उनमें से अगर ये तीन प्लांट मिल जाएंगे तो यही अपने आंसर होंगे। इनमें एक तो है अपना कैरियोटा यूरेंस जिसकी पत्तियों से फाइबर निकालते हैं, दूसरा है मूसा टेक्सटाइलिस। ये, ये देखो जो मूसा है ये मूसा अपना जो बनाना होता है, केला जो होता है, उसी की फैमिली है। वो मूसा पैराडिसिका होता है, मूसा पैराडिसिकल, ये डिसिकल ना होकर डिसिका। मूसा बनाना की अलग है। ये टेक्सटाइल, टेक्सटाइल का आपको वैसे ही पता है कि टेक्सटाइल मतलब कपड़ा इंडस्ट्री। तो मूसा पैराडिसिका बनाना की वो स्पीसीज है जिसमें फाइबर बहुत ज़्यादा होते हैं और इससे भी फाइबर निकाले जाते हैं। तीसरा होता है, आपने ग्वारपाठा सुना होगा, ये है अगेव। ग्वारपाठा का जो जीनस है वो है अगेव और उसके साइंटिफिक जो स्पीसीज है, ये पहला जो नाम होता है, साइंटिफिक नेम हमेशा दो होते हैं। पहला जो होता है उसे बोलते हैं जीनस और जो दूसरा होता है इसे बोलते हैं स्पीसीज। जब भी आपको नोट्स में एस डबल पी और डॉट लगा होगा, इसका मतलब स्पीसीज होता है। तो यहाँ पर खासकर जो जो एगेव सिसलाना है, इससे जो फाइबर निकलते हैं उन्हें सिसल फाइबर बोला जाता है। अब लीव्स वाले फाइबर में बस आपको यही याद रखना है। अब अपनी अगली कैटेगरी में आता है फ्लॉस। फ्लॉस एक टाइप से जैसे अपना कपास नहीं होता, बस उसी टाइप का है, जहाँ पर आप छोटे मोटे फाइबर ना लेकर के बहुत बड़ा मतलब बड़ा सा एक उसका वो कलेक्ट करते हो फ्लॉस का। अब यहाँ फ्लॉस के नाम पे आपके पास चार पांच प्लांट हैं, इनमें तीन अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला तो आता है बॉम्बैक्स सीबा, इसे बोलते हैं सीमल या रेड सीमल। इससे जो जो फाइबर निकलता है, या इसको एक नाम और है इंडियन कपॉक, ये नाम याद रखना। ये क्या है, बॉम्बैक्स सीवा, तो इसको सीमल बोलते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा जा चुका है ये भी। दूसरा है इसी पे जैसे कि इसे बोलते हैं ना रेड सिल्क कॉटन, क्योंकि इसका फाइबर जो है मीन्स फ्लावर एक्चुअली रेड होता है, इसलिए इसे रेड सिल्क कॉटन भी बोल देते हैं। ये किससे निकलेगा, बॉम्बैक्स सीवा से। दूसरा प्लांट बिल्कुल इसी टाइप का होगा, बस इसमें सीवा पीछे उसमें सीवा आगे हुआ। यह है सीवा पेंटेंड्रा, इसे बोलते हैं कपॉक। आपसे कई बार नाम पूछे जा चुके हैं और दोनों फ्लॉस भी पूछा जा चुका है कि फ्लॉस किससे मिलता है, उसमें एक लिखा होगा बॉम्बैक्स सीवा, दूसरा सीवा पेंटेंड्रा, तीसरा मिलेगा होगा कॉक्लोस्पर्मम जाइजेंटियम और चौथा मिल जाएगा ऑल। ये कॉक्लोस्पर्मम को अभी देखा था, ये अपना जो मादर वगैरह बोलते हैं ये है। इसमें क्या होता है कि जब इसका सीड देखा होगा आपने, जब सीड मैच्योर होता है तो यहाँ पर पूरा ये कपास जैसा भरा होता है, वो हो गया इसका फ्लॉस। इसकी कपास वाले जो फ्लॉस है इसको इकट्ठा करके जो अपने तकिया वगैरह बनते हैं उनमें यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये थोड़ा कॉटन के कंपेयर में थोड़ा हल्का सिल्की ज़्यादा होता है। इसके साथ यहाँ पर दो चीज़ें और हैं, इन्हें एक्चुअल में आप लोगों को पढ़ाने से पहले मुझे भी नहीं पता था कि जो सेलिक्स है अपना और जो पॉपुलर है उनसे भी फ्लॉस मिलता है। हालांकि इसे वेरीफाई किया गया है और जो इसी में जिनका मन, मतलब पीएचडी ही माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस में है, उन लोगों ने कंफर्म किया है कि हाँ सेलिक्स और पॉपुलर से भी फ्लॉस मिलता है। लेकिन एक्चुअल में ये लिखा भले ही यहाँ आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है। आपके लिए सीबा पेंटेंड्रा, बॉम्बैक्स सीबा और कॉक्लोस्पर्मम रिलीजियोसम, यही तीन को याद रखना बहुत ज़रूरी है।
अब अगर फ्लॉस के बाद आगे चलें तो फिर अपने आती हैं कुछ ग्रासेस, इंपॉर्टेंट ग्रासेस। आपने ग्रासेस पहले पहले भी पढ़ी हैं फॉरेस्ट, उसमें प्रोटेक्शन में, जहाँ पर अपन ने रेंज लैंड मैनेजमेंट में चार पाँच ग्रासेस पढ़ी थी। वैसे यहाँ पर भी तीन चार हैं, जिसमें एक तो आती है सैक्रम मूजा, गाँव में मूज बोलते हैं, तो ये सैक्रम मूजा, ये अपनी जो मूज है उसका साइंटिफिक नेम है। बेसिकली ये अपने जो नदी नाले हैं उनके किनारे उग जाती है मूजा। अब होता क्या है कि उसका फाइबर निकालते हैं, फिर बाद में अपने खटिया वगैरह पड़ी भरने के लिए जो मूज लगाते हैं वो ये सैक्रम मूजा की होती है। दूसरा है एक और फेमस है, ये खासकर वेस्ट बंगाल वाले रीजन में है, इसे बोलते हैं इकरा ग्रास या सैक्रम स्पॉन्टेनियस। इसे ध्यान रखो, सैक्रम स्पॉन्टेनियस, इसे बोलते हैं इकरा ग्रास। ये उस रीजन में वेस्ट बंगाल आसाम में फेमस क्यों है? क्योंकि ये लोग क्या करते हैं, क्योंकि इनके प्लान के घर हैं, खासकर आसाम वालों के घर कभी भी बाढ़ आ गई चले गए, तो इन लोगों के घर अपने यहाँ जैसे परमानेंट टाइप के नहीं होते, थोड़े काम चलाऊ होते हैं। तो ये क्या करते हैं, बम्बू तोड़ते हैं और बम्बू का एक फ्रेम बना लेते हैं। इस फ्रेम में जो दीवारें होती हैं उसमें क्या पहले तो घास लगा देते हैं, ये अपनी जो इकरा ग्रास है, और उसके बाद उस पर ऊपर से मिट्टी का लेप लगा देते हैं। तो इस टाइप के इनके घर इस टाइप के होते हैं, इसे बोलते हैं इकरा मड हाउस। तो इकरा मड हाउस कैसे बनते हैं? सैक्रम स्पॉन्टेनियस से। तीसरी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्रास है वो है अपनी विटेवेरिया जीजानॉइड। ये दर इम्पोर्टेंट ग्रास है। ये जो विटेवेरिया जीजानॉइड है इसको बोलते हैं खसग्रास या खसखस। इसके तीन चार जगह इंपॉर्टेंट है। पहला तो यह है कि इससे एक ऑयल निकलता है जिसे बोलते हैं खस ऑयल। तो जब हम इसी में चार पांच स्लाइड के बाद आगे जब हम खस ऑयल पढ़ेंगे तब ये भी वापस आ जाएगा। दूसरा, इसी से जो हम खसखस जो निकलता है, जिसे हम पैड जो होते हैं, जिसे हम कूलर में लगाते हैं गर्मियों में, तो वो कूलर के जो पैड होते हैं ना साइड वाले, वो खसके होते हैं इसी के विटेवेरिया जीजानॉइड के। और लास्ट में अगर इतनी याद हो जाए तो याद रख लेना, एक इम्पराटा सिलेंड्रिका और भी होती है, इसको हम जनरली थैचिंग ग्रास बोलते हैं, इम्पराटा सिलेंड्रिका का। थैचिंग का मतलब ये अपने जो ऊपर से रख लेते हैं इस टाइप के थैचर, थैचिंग जो बोलते हैं, ये थैचिंग ग्रास है, मतलब सबसे ज़्यादा इसी को यूज किया जाता है। ग्रासेस में आपको यही चार रखने हैं। इसके बाद अपना आता है गम एंड रेजिन। यहाँ पर पहला अपना पर्पज़ ये होना चाहिए कि आखिर गम होता है क्या। गम देखो प्रोटीन तो है नहीं, जो अपने कार्बोहाइड्रेट हैं, यानी कि कार्बोहाइड्रेट के बहुत सारे मॉर्फ होंगे, पॉलीसेकेराइड होते हैं। इनमें ग्लूकोज को छोड़ करके रिमेनिंग जो पॉलीसेकेराइड होते हैं वो सभी मिलकर के एक अजीब टाइप का कंपोनेंट बनाते हैं जिसे बोलते हैं गम। यही पॉलीसेकेराइड है जो रेजिन भी बनाते हैं। और कभी-कभी ये जो रेजिन है और अगर कोई प्लांट के कुछ फैटी एसिड है वो मिल जाते हैं तो उस टाइप की जो एक नया टाइप का लिक्विड बनता है उसे बोलते हैं ओलियो रेजिन। तो प्लांट से हमें एक्चुअल में तीन टाइप की चीज़ें मिलती हैं, एक है गम, दूसरा है रेजिन और तीसरा है ओलियो रेजिन।
अब यहाँ पर हमें, हमारा काम क्या है, पहला तो हमें ये याद रखना है कि गम यील्डिंग प्लांट कौन-कौन से हैं। यहाँ पर अपन को ऐसा याद नहीं रखना है क्योंकि कोई आईएफएस का मेंस नहीं है कि आपसे पूछा जाए कि गम यील्डिंग पाँच प्लांट के इनलिस्ट कर दो। यहाँ गम वाले में अपना जो पर्पज़ है वो यही है कि यहाँ पर वो आपको कोई कॉमन नेम देंगे और आपसे पूछा जाएगा कि इससे किससे मिलती है ये गम। यहाँ यूजेज से आपको कोई लेना देना नहीं है, ये यूजेज आपके लिए मतलब का नहीं है। आपको क्या क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपसे पूछा गया जैसे कि बंगाल कीनो, बंगाल कीनो किससे मिलता है? क्वेश्चन आएगा, बंगाल कीनो मिलता है ब्यूटिया मोनोस्पर्मा से। दूसरा है झिंगम गम, झिंगम गम किससे मिलता है? यह है लीनिया कोरोमंडला का। अगर याद नहीं रहा तो कोरोमंडल कोस्ट है, कोरोमंडल कोस्ट कहाँ? समुद्र के किनारे है, वहाँ पर लोग जाते हैं, नाचते गाते हैं, मतलब झिंगल झिंगम गम। एक है कटीरा गम, कटीरा गम है तीन चार प्लांट से निकलती है, जिसमें एक तो स्टरकुलिया यूरेंस है जिसकी पत्तियों से अपन फाइबर भी निकाल रहे थे। दूसरा कॉक्लोस्पर्म रिलीजियोसम है, इसकी पत्तियों मतलब स्टेम से भी फाइबर निकाल रहे थे और फ्लॉस भी मिल रहा था। और तीसरा बोम्बैक्स सीवा है जिससे अपन कप कपॉक ये बोम्बैक्स सीवा है उससे फ्लॉस भी मिल रहा था, उससे भी गम जो मिलता है उसे कटीरा गम बोलते हैं। ये भी कई बार पूछा जा चुका है कि कटीरा गम किससे मिलता है और इसका आंसर कई बार बोम्बैक्स सीवा आया है। इसी में जैसे आपसे बोला गया कि इंडियन गम अरेबिक अगर आपसे बोला गया तो अपने जो निलोट का है इसे इंडियन गम अरेबिक बोला जाता है। फिर बकाया चलते रहेंगे, घाटी गम पूछ लिया जाएगा आपसे, मोरिंगा गम पूछ लिया जाएगा। ये आपसे बस सीधा सीधा पूछा जाता है यहाँ पर कि कौन सी गम किससे निकलती है। एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन और है, देखो एक होता है गम ट्रैगाकैंथ, एक शब्द है गम ट्रैगाकैंथ, इसका मतलब क्या है, जैसे कोई हर प्लांट कुछ ना कुछ तो गम निकालता ही है, लेकिन एक प्लांट जो हद से ज़्यादा गम का एक्सक्रीशन करता है, मतलब बहुत ज़्यादा गम को प्रोड्यूस करता है, तो उस प्लांट को हम गम एक्सट्रैक्ट करने के काम में ही यूज करते हैं। मतलब उस प्लांट को लगाते ही इसलिए है कि उससे हम गम ले सकें, और क्योंकि उसकी गम थोड़ा कॉमर्शियल इम्पोर्टेंस मतलब खाने पीने में ज़्यादा यूज की जाती है, तो इसलिए हम उसे बोलने लगे गम ट्रैगाकैंथ। तो एक्चुअल में जो गम ट्रैगाकैंथ प्लांट है उसका नाम है एस्ट्रागेलस। इसकी कोई स्पीसीज होंगी, बहुत सारी होती है, नाम याद नहीं रहते। यहाँ पर कितना याद रखो कि एस्ट्रागेलस, अगर कभी ऑप्शन में आएगा उसके आगे एस्ट्रागेलस लगा, पीछे कुछ भी लिखा हो समझ लो यही अपना प्लांट है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि गम ट्रैगाकैंथ है, अगर ऑप्शन में एस्ट्रागेलस मिल गया तो अपन को यही लगाना है। अब क्योंकि एस्ट्रागेलस तो अपने इंडिया में उगता नहीं है, तो फिर अगर अपने यहाँ पे एस्ट्रागेलस अगर स्पीसीज नहीं मिल रही ऑप्शन में, तो अपन भी ऐसे ही मानते थे कि जैसे अमेरिका में ट्रंप है तो अपने यहाँ क्या है बोला मोदी, तो बस उसी टाइप का चलता है कि अगर अपने यहाँ ये नहीं है तो फिर अपन इंडियन गम अरेबिक में अपन बबूल को पकड़ लेते हैं।
तो यहाँ पर आपको याद रखना है गम वाले प्लांट, जैसे बंगाल कीनो किससे निकलता है, ब्यूटिया मोनोस्पर्मा से। इसके बाद आएंगे आपके रेजिन वाले प्लांट। अब रेजिन के मुद्दे पे अपने दो टाइप के प्लांट होते हैं, एक तो है चीड़पान की कैटेगरी और दूसरे अपने जो ब्रॉड लीव है वो। चीड़पान की बात की तो मैंने आपको पहले भी बताया कि पाइन, पाइनस जो है उसकी चार कैटेगरी है, मतलब चार टाइप के पाइन है जो अपने यहाँ इंडिया में अच्छी तरह से उगते हैं। एक तो है चीड़ पाइन, मतलब पाइनस रॉक्सबर्गी, इसकी तो आपको पता ही है पूरा देहरादून वाले एरिया में इसी की सबसे ज़्यादा जो रेजिन टैपिंग की जाएगी वो इसी की की जाती है। दूसरा है केल, पाइनस वैलीचाना, ये थोड़ा अंदर की साइड उगता है। अब क्योंकि इनर हिमालय रीजन में है तो उसकी जो टैपिंग है वो करना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर कर, कर, कर भी ली तो उसे वहाँ से प्रोसेस करके बाहर मार्केट तक पहुँचाना कॉस्ट इफेक्टिव नहीं पड़ता है। तीसरा है पाइनस केसिया। अब पाइनस केसिया के साथ क्या इशू है, इससे कई बार क्वेश्चन आया है। ये कहाँ पर है, केसिया। केसिया सुना होगा, गारो खासी जयंतिया, तो जो खासी है वो केसिया उससे मिला जुला है और ये एक्चुअल में उगता भी उस खासी रीजन में ही है। अब आपने अगर जियोग्राफी में पढ़ा हो, जब इंडिया का मैप बनाते हैं तो ये वाला जो रीजन है, ये यहाँ पर अपना जो इक्वेटर है वो लगभग यहीं से निकलता है, तो ये वाला जो रीजन है वो ट्रॉपिकल में पड़ता है। तो कई बार क्वेश्चन आता है कि ट्रॉपिकल पाइन कौन सा है, ट्रॉपिकल पाइन। तो ट्रॉपिकल पाइन में जो आएगा वो अपना आएगा पाइनस केसिया, यही एग्जाम्पल में मिल जाता है अपन को। इसके बाद एक और आता है वो है चिलगोजा, पाइनस जिरार्डियाना। पाइनस जिरार्डियाना से भी अपन रेजिन टैपिंग नहीं करते हैं। इसके पीछे रीजन ये है कि पाइनस जिरार्डियाना उगता है वो इनर हिमालय में, कहाँ, चाइना बॉर्डर पे है। इसका जो नेचुरल ग्रोविंग रीजन है वो है लद्दाख है, फिर चाइना से जाके जापान तक चला जाता है। तो क्योंकि अपना जो उगता है वो चाइनीज बॉर्डर पे उगता है, इसलिए अपने लिए कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस हो नहीं पाता, क्योंकि इनर से वही है, इनर हिमालय में तुम उसे ग्रोविंग करोगे, फिर वहाँ पर मजदूर कहाँ से लेके आओगे, और ग्रोविंग सीजन कम रहेगा, और फिर वहाँ से मार्केट तक पहुँचाना, एमपी यानी कि इंडिया के अपनी एमपी यूपी राजस्थान के मार्केट तक पहुँचाना, ये पॉसिबल नहीं हो पाता, वायबल नहीं हो पाता है। अब चिलगोजा पे, इसको ये चिलगोजा क्यों बोलते हैं, इसके पीछे रीज़न है। इसका जो फ्रूट होता है जिरार्डियाना का, उसके फ्रूट को बोला जाता है चिलगोजा, जो खाया जाता है, काफ़ी टेस्टी होता है, तो इस वजह से इसको चिलगोजा बोलते हैं। अब इस पर दो क्वेश्चन और आते हैं। एक तो पूछा जाता है चिलगोजा फ्रूट किससे मिलता है, तो पाइनस जिरार्डियाना से, और दूसरा जिरार्डियाना के डिस्क्रिप्शन पे क्वेश्चन आए हैं और कई बार आए हैं, तो उनके आंसर के जो ऑप्शन होते हैं वो इस टाइप का मिलेगा, चाइना बॉर्डर पे, लद्दाख रीजन पे या इनर मोस्ट हिमालय, इस टाइप के ऑप्शन मिल जाएंगे, समझ लेना। मतलब ये इस टाइप का जेरार्डियाना का डिस्ट्रीब्यूशन पूछेगा तो इसी टाइप के ऑप्शन दे देगा जो ट्रू होंगे। अब ये तो रहे वो जो पाइन है जिनसे अपन को रेजिन मिल गया। तो इंडिया में जैसे कॉमर्शियली की बात की जाए तो देखो कासिया एक खेसिया जो है काशी वाला पाइन है, ट्रॉपिकल जो पाइन है ये तो केवल काशी में उग रहा है, तो ये ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है इसका, तो इससे ज़्यादा कॉमर्शियली ज़्यादा हो नहीं पाएगा। ये अपने यहाँ इनर में है तो कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस नहीं है, इनर में है तो कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस नहीं है। तो जो अपने यहाँ उगता है वो पाइनस रॉक्सबर्गी ही है जिसका कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस है। और इसे अपन कहाँ जम्मू कश्मीर के पंजाब से लेकर के मतलब हिमाचल और ये जो अपना हरियाणा है, यूपी और उत्तराखंड का बॉर्डर होते हुए यूपी के जो फुटहिल रीजन है वहाँ से लेकर सिक्किम तक आराम से ग्रो कर सकते हैं। अब आते हैं रेजिन में ही ब्रॉड लीफ स्पीसीज जिनसे भी अपन रेजिन निकाल सकते हैं। अब यहाँ पर ब्रॉड लीफ में वैसे तो बहुत सारे प्लांट हैं, अपने जो मतलब के हैं वो चार पांच प्लांट हैं। इनसे जो रेजिन निकलता है उनको कुछ, क्योंकि रेजिन है जब वो सूख जाता है तो वो कैसा रूप ले लेता है, ठोस जैसा, तो ठोस हो जाता है तो उसे अपन लोग बोलने लगते हैं डामर। तो यहाँ पर जो प्लांट हैं उनकी जो रेजिन है उनको अलग अलग नाम दे रखे हैं और यही नाम है जिन पे अपने क्वेश्चन बनते हैं। आपसे पूछा जाएगा ब्लैक डामर किससे निकलता है, आपको याद रखना है कैनेरियम से। दूसरा आपसे पूछा गया रॉक, तो वह है होपिया से। तीसरा है वाइट, तो वह है वेटेरिया इंडिका से। ये तीनों के तीनों हैं जो पूछे गए हैं और दर पूछे गए हैं, कई बार पूछे गए हैं। मतलब ऑलमोस्ट आईसीआर के एग्जाम की बात की जाए तो हर एक पहली या दूसरी साल, मतलब अल्टरनेट ईयर में इनमें से कोई एक ना एक क्वेश्चन आ ही जाता है। इसके बाद आता है साल, साल से निकलता है राल, मतलब साल जो है उससे भी एक टाइप का रेजन निकलता है जिसको राल बोला जाता है, ये भी कई बार पूछा जा चुका है। अब आपके पास गम हो गई, रेजिन हो गई, तीसरी कैटेगरी आएगी अपनी ओलियो रेजिन की। ओलियो रेजिन की मतलब क्या है कि जब रेजिन के साथ ऑयल यानी कि फैटी एसिड ऑयल मिल जाए तो जो मिक्सअप जो निकलता है उसे बोलते हैं ओलियो रेजिन। ये किससे निकलेगा? इसमें ये तीन है, अपनी गुर्जन है और सलाई है, ये दो ठीक ठाक हैं, इनको याद रख सकते हो, लेकिन इतने इम्पोर्टेंट नहीं है जितना ये गम रेजिन है। मतलब ऐसे प्लांट जिनमें गम और रेजिन दोनों मिक्स फॉर्म में, मतलब इन दोनों का मिक्सअप है, मिक्सअप एक साथ आ रहा है। उन मिक्सअप में जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है वो है गंभोग और इंडियन बेलाडेलम।
ये गार्सिनिया मोरेला से निकलता है और ये कई बार पूछा जा चुका है। और यहाँ कॉमीफोरा मुकुल से निकलता है इंडिया, इंडियन बेलेडनम, ये कई बार पूछे जा चुके हैं। तो जिस पे भी स्टार लगे हैं उसको किसी भी कंडीशन में उसे रट्टा मारना ही है। आपको जैसे बोला कि इसके ये वो चीज़ है जिन्हें बाद के काम है, जब खाली हो तो याद कर लो, नहीं तो इन्हें याद करने की ज़रूरत नहीं है। अपना काम है कौन सा है जिससे क्या निकलता है। और पहले आपको ये याद रखना है कि ये क्या है, गम रेजन, गम्भूक और इंडियन बेलेडनम। अब अपने अगर गम हो गया तो अपना जो रेजन है उस पर थोड़ा देख लेते हैं। रेजन को करते हैं टैपिंग। टैपिंग का मतलब क्या होता है कि देखो ये होंगी रेजन की कैनाल यानी कि रेजन की डक्ट। तो और वो रेजन की डक्ट किसमें होंगी, ज़्यादातर इस सेप वुड में ही होंगी। तो पुराने ज़माने में रेजन की टैपिंग कैसे करते थे कि एक बड़ी सी यहाँ खाई खोदते थे। जैसे अगर प्लांट की स्टेम ले लो तो इसे साइड से साइड व्यू अगर लें तो इसे बिल्कुल अंदर तक ऐसी ट्रेंच खोदते थे और यहाँ पर आकर के इस टाइप का एक गड्ढा सा बना देते थे यहाँ। अब इस गड्ढे को इसलिए हम क्या बोलते थे इसे, कप एंड लिप मेथड। इसमें एक बड़ी सी ये लिप बना दी और यहाँ पर नीचे जा कर के क्या बना दिया, कप। अब क्योंकि इसमें क्या होता था कि एक प्लांट में तुम इतनी जितनी ज़्यादा लिप बनाओगे तो यूजुअली तीन या चार ही लिप बन पाती थी, और एक प्लांट से जब तुमने इसे ले लिया इसके बाद ये प्लांट सूख जाता था, क्योंकि तुमने छोड़ा क्या, जब ये गहरी लिप बनाओगे इसमें तो बार्क बहुत छोटी पड़ी। अब जब ये प्लांट है इसने ये रेजन बना रहा है वो इसकी डिफेंस के लिए, सुरक्षा के लिए है। आप पूरी रेजन ले पाओगे तो क्या प्लांट अपनी खुद की सुरक्षा कर पाएगा? नहीं। तो ये वजह थी कि जिससे अपने ये प्लांट जो थे वो जैसे ही उनमें टैपिंग हो गई वो कुछ ही टाइम बाद निकल जाते थे, डेथ कर जाते थे। तो ये जो कप एंड लिप मेथड है रेजन टैपिंग का, बाद में इसे थोड़ा बंद कर दिया गया। फिर उसमें दूसरा मेथड निकाला गया रिल मेथड। मतलब इसमें थोड़ा अपडेटेड वर्जन इसका ये है कि जिसमें नीचे जो हम लिप मतलब जो कप बना रहे थे वो ना बना के वहाँ थोड़ा मतलब मेटल की प्लेट सी लगा के बाहर कोई टोकरी सी निकाल दी। अब इसमें एक दिक्कत ये थी कि जो यहाँ पर रेजन इकट्ठा होता था वो उसमें कीड़े मकोड़े दुनिया भर के मर जाते थे, तो वो साफ़ करना पड़ता था और वो फिर अलग से पैसा गया उसका। दूसरा मेथड आया जिसे बोलते हैं रिल मेथड। इसमें क्या करते हैं, इस टाइप की स्क्रैच कर देते हैं और यहाँ पर फिर इकट्ठा कर लेते हैं। तो इसमें क्या है कि प्लांट को जो पहले की टाइप की जो हम उसे बहुत हैवी डैमेज पहुंचाते थे वो नहीं हो रहा है, तो इसमें थोड़ा कम है। बाद में एक और आया जिसे बोलते हैं बोर होल मेथड। ये आज के टाइम पे किया जाता है। ये बहुत सिंपल सा है। इसमें क्या करते हैं, आप एक पाइप लेते हैं जो अपना जैसे नल वाला पाइप होता है इस टाइप का, और इसे यहाँ पर इंजेक्ट कर देते हैं इसके अंदर।
अब ये अंदर जाएगा तो क्या होगा कि कहीं ना कहीं प्लांट के अंदर जो रेजिन कैनाल होंगी, इनका पूरा जो रेजिन का सिस्टम होगा, ये पाइप अंदर जा कर के इन कैनाल के अंदर घुस जाएगा। तो क्या होगा कि यहाँ से फिर रेजिन धीरे धीरे इसमें आने लगेगा। पाइप में आ गया, इन्होंने यहाँ पर पॉलीथीन बाँध दी और उसमें ये कलेक्ट कर लिया। तो पहला तो इम्पोर्टेंट ये है क्योंकि रेजिन पूरा का पूरा पैक है, तो यहाँ एक तो प्लांट को डैमेज ज़्यादा नहीं हुआ, दूसरा पैक है तो इसमें बाहर से कुछ जो इंसेक्ट वगैरह है वो उनकी मिलावट नहीं हुई, तो आपको प्रोसेसिंग पर लगभग ज़ीरो खर्चा करना पड़ रहा है। तो ये सबसे आज के टाइम का एडवांस है बोर होल मेथड जो है। तो इस टाइप से रेजिन की तीन टाइप से तीन मेथड है जिनसे टैपिंग की जाती है। रेजिन के बाद अपना अगला आएगा टैनिन। ये जो टैनिन है ये एक्चुअली एक टाइप का थोड़ा क्षारीय टाइप का केमिकल होता है और उसका जो पर्पज़ है अपने लिए वो है जो अपना चमड़ा है हार्ड, उसकी उससे लेदर जब बनाते हैं तो उसमें जो केमिकल है, क्योंकि अगर आप चमड़े को डायरेक्ट यूज करोगे तो स्मेल मारेगा, तो उससे ये जो केमिकल है जो फैटी है इन सबको निकालना होता है और वो टेनरी में किया जाता है जहाँ सड़ाते हैं उस चीज़ को। तो टेनिन टेनरी में जो काम किया जा रहा है टेनिन का, अब वो टेनिन कहाँ से मिलेगा? प्लांट से मिलेगा। तो प्लांट से कहाँ कहाँ से मिलेगा? तो प्लांट की देखो बार्क से मिलता है, उसके फ्रूट से मिलता है, प्लांट की जो पॉड है उससे मिल जाता है और लकड़ी से भी मिलता है। तो जब लकड़ी से मिलता है तो उसे बोलते हैं वुड टैन, और ये मिलता है अपन को अकेसिया कटेचू की लकड़ी से। लेकिन अब देखो यहाँ पर ये परसेंटेज याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन क्योंकि ठीक ठाक मिलता है, लगभग पच्चीस परसेंट तक निकल आता है टेनिन उसकी टोटल वेट का। लेकिन क्योंकि अकेसिया कटेचू में हम जो वुड टेनिन निकालते हैं उसका क्या पर्पज़ है कि लकड़ी में हार्डवुड जो है उसको तो हम निकालते हैं कत्था के लिए, तो जो सैपवुड जो बाहर का था उसको हम यूज कर लेते हैं टेनिन बनाने में। दूसरा है लकड़ी जो है, पेड़ जो है उसकी जो बार्क है उसमें भी कई बार टेनिन अच्छा होता है। इनमें से जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इस पर स्टार लगा लेना, गलती से छूट गया, ये है अकेसिया मेरेंसी। अकेसिया मेरेंसी क्यों इम्पोर्टेंट है? क्योंकि अगर बार्क टेनिन की बात की जाए तो सबसे ज़्यादा टेनिन इसी की बार्क में मिल जाता है। किसकी? अकेसिया मेरेंसी। और बार्क हटाओ, अगर सिस्टमेटिक हटाओ तो प्लांट को इतना ज़्यादा डैमेज भी नहीं होता है। दूसरा अपना बबूल है, उसकी बार्क से भी टेनिन मिल जाता है और उसकी पॉड से भी। फिर बार्क की बात की जाए तो अपना जो अर्जुन का पेड़ है उसकी भी बार्क देखी होगी, उसमें भी काफ़ी अच्छा निकल आता है। और अर्जुन की जैसी जो है अपने आंवले की है। अब इसके बाद आता है फ्रूट टैन, मतलब टैनिन जो किसी प्लांट के फ्रूट से निकले। जब फ्रूट टैनिन की बात की जाए तो यहाँ पर तीन बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको त्रिफला चूर्ण पता होगा, जिसमें एक तो होता है आंवला, दूसरा होता है टर्मिनेलिया चिबुला और तीसरा है टर्मिनेलिया बेलिरिका।
टर्मिनेलिया चीबुला है हरड़, टर्मिनेलिया बेलेरिका है बहेड़ा, और टर्मिनल ये जो इमली का ऑफिसिनलिस है आंवला है। इन तीनों को मिला के बोलते हैं त्रिफला। त्रिफला जो चूर्ण, कई बार पूछा जा चुका है कि त्रिफला में क्या नहीं होता है, तो यानी कि ये तो तीन है, ये तीसरा जो है टर्मिनेलिया बिलेरिका, बिलेरिका इसे लिख लेना, ये तीनों को मिल के त्रिफला बनता है। अब यहाँ पर आपको है इसके जो है आंवले का जो फ्रूट है उससे भी मिलता है, बहेड़ा के से भी मिलता है, और इसके से भी अपन को टेनिन, तीनों से ही टेनिन मिलता है। इसमें और अकेला अपना आ जाता है जो अपने इमली है, टेमारिंडस इंडा इंडिका, इमली से भी टेनिन मिल जाता है। और यहाँ पर अपनी जो आ, बबूल है उसकी जो पॉड होती है उससे भी काफ़ी मिलता है। तो ये है जिनकी फ्रूट टैन है जो उनकी पॉड से मिलता है। इसी टाइप से कुछ लीफ टैनिन है जिसमें लीफ में जो अपना आंवला है उसकी पत्तियों से भी टैनिन मिल जाता है। अब टैनिन के बाद बात आती है अपने रंग की, मतलब कलर की। प्लांट से कलर कहाँ से मिल सकते हैं? आपको उसकी जड़ से मिल सकते हैं, उसकी बार्क से मिल सकते हैं, पत्तियों से मिल सकते हैं, फ्लावर से मिल सकते हैं, या उसकी वुड से मिल सकते हैं, जिसे बोलते हैं पंच पंचद्रव्य, मतलब पांच उसके जो सिस्टम है, मतलब जड़, तना, पत्ती, लीफ और फ्लावर, इन पांचों से ही मिलते हैं। जिसमें अगर रूट की बात की जाए तो केवल हमें एक ही चीज़ याद रखना है, वो है रूबिया कॉर्डिफोलिया। केवल इसी से, इसी की जो रूट है उसी से निकालते हैं, ज़्यादा का हमें याद रखने की ज़रूरत है नहीं। पत्ती के में ये दोनों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितनी आप स्टार लगाना चाहो लगा लो इस पर, यहाँ गलती से छूटे हुए हैं। यहाँ पर दो चीज़ें हैं, एक तो है नील, नील मतलब इंडिगोफेरा टिंक्टोरिया, इंडिगोफेरा जो भी है, तो अपनी रहेगी इंडिगोफेरा जो नील की खेती है, ये तो अपने यहाँ हड़प्पा टाइम से भी चली आ रही है स्टार्टिंग से। और दूसरी है हिना डाई। हिना आपने देखा होगा जो मेहंदी लगाते हैं लोग, वो हिना होती है, तो वो भी मेहंदी क्या पत्तियाँ ही तो होती हैं जिन्हें आपको पेस्ट बना करके लगाते हो। तो ये इसका जो साइंटिफिक नेम है वो है लाउसोनिया इनर्मिस। अब ये समझ लेना कि जब सोनिया गांधी हैं वो बाय लॉ शादी करके आई होंगी तो मेहंदी लगाई होगी हाथों में, तो बस इससे थोड़ा याद कर लेते हैं। लाउसोनिया ये हिना है, डाई है, और ये इंडिगो है नील अपनी। ये दोनों किससे है? पत्तियों से मिलने वाले कलर है। इसके बाद कुछ है जो लकड़ी से मिलते हैं। लकड़ी में मतलब खासकर हार्डवुड से। इनमें सबसे पहले तो आता है अपना कत्था। जो कत्था बनाते हैं अकेसिया कटचू, नॉर्थ इंडिया में अकेसिया कटचू है और साउथ इंडिया में है अकेसिया चुंडरा।
इनकी क्या होता है कि जो पेड़ की जो हार्ट वुड है स्टेम की, उस हार्ट वुड को छोटे छोटे पीस में काटा जाता है और फिर आपने जैसे घरों में दूध को उबाल के मावा बनाते हैं, बस बिल्कुल वैसे ही प्रोसेस चलते हैं। पहले उन चिप्स को लेकर के पानी में गर्म करेंगे और बॉयल करेंगे। बॉयल करने से क्या होगा कि लकड़ी के अंदर का जो कलर था, जो कंटेंट था, वो धीरे धीरे करके पानी में आ जाएगा। जब काफ़ी डेढ़ दो घंटे उबालने के बाद क्या करेंगे, जब पानी अपना लगभग एक चौथाई के समथिंग रह जाता है, एक तिहाई या एक चौथाई, तब फिर हम छान करके जो लकड़ी वाला पार्ट है उसे अलग कर देते हैं और ये पानी वाले को फिर अलग डाल करके फिर उबालते हैं। फिर उसे खोआ की तरह औंटते हैं और जब वो गाढ़ा हो जाता है गुड़ जैसा, मतलब वो गुड़ की लास्ट वाली स्टेज में जब गाढ़ा हो जाता है, तब फिर उसे ठंडा कर देते हैं और फिर वो बर्फ़ी की तरह जम जाता है। तो इसे निकालते हैं कत्था या कच्छ। कत्था और कच्छ बात एक ही है, वो आगे आपको समझ में आएगा कि इनमें डिफरेंस क्या है। उसी टाइप से हम सिजलपीनिया सेपोन से निकलते हैं, वो बोलते हैं ब्राज़ीलियन डाई। कई बार क्वेश्चन पूछा जा गया है कि ब्राज़ीलियन डाई किससे मिलता है, तो वो है अपना सिजलपीनिया सेपोन से। और सेंटल वुड से सेंटलिन, ये तो आपको पता ही है, टेरोकार्पस सेंटलिस है, उससे निकलती है सेंटलिन। इसके बाद बार्क से डाई की बात की जाए तो इसमें यूज करते हैं, खासकर जो अपन पेंटिंग वगैरह यूज करते हैं, तो पेंटिंग में ये अपन क्योंकि काले कलर का यूज करना तो क्या लेके आओ, तो बार्क को रगड़ दो, वो पेस्ट की तरह पाउडर हो जाएगी और लगा लो। रूबिया कॉर्डिफोलिया वगैरह भी यूज कर लेते हैं उसमें। अब यहाँ पर लास्ट अपना आएगा, वो है फ्लावर और फ्रूट से निकलने वाला कलर। यहाँ पर दो हैं जो बहुत इम्पोर्टेंट है। तीसरा आप याद रखना चाहो तो रख लो, पहले तो मैं इसी तीसरी को ही निपटाता हूँ। एमपी और महाराष्ट्र का जो बीच का सतपुड़ा वाला रेंज है, उसमें ये ब्यूटी ऑफ मोनोस्पर्मा बहुत ज़्यादा है। अक्सर जो अपनी फरवरी मार्च का टाइम है, ये उसकी फ्लावरिंग का टाइम है ढाक का। तो जो ढाक जब वहाँ पर फूलती है तो पूरे पूरे जंगल वो बिल्कुल थोड़े हल्के लाल टाइप के हो जाते हैं, इसलिए ढाक को बोलते हैं फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट, मतलब जंगल की आग, क्योंकि पूरी की पूरी पहाड़ियाँ ऐसी दिखती हैं जैसे जंगल में आग लगी हो। अब उस टाइम पे अपनी होती है होली, तो वहाँ पर जो ट्राइबल हैं जो बॉर्डर पे बसे हुए हैं, कोरकू वगैरह हैं, कोरकुओं में तो एक्चुअली एक टाइप का कल्चर ही है कि वो लोग होली में जो कलर होते हैं वो इस ढाक के जो फ्लावर हैं उन फ्लावर को लेके आएंगे होली के दो तीन दिन पहले, और उन्हें एक बड़े से टब में फ्लावर को डाल करके पानी भर के रख देते हैं, तो उसे उसमें सड़ाते हैं और फिर बाद में उसे रगड़ करके मतलब एक टाइप का मिक्सअप करके एक पेस्ट सा बना लेते हैं। तो ये लोग जो कोरकू जो है वो जो होली खेलते हैं वो ये ढाक के जो फ्लावर है उसके कलर को यूज करके करते हैं।
दूसरा इसी टाइप से एक है बिगजा ओरेलाना। ये अपने यहाँ का नहीं है, शायद मैक्सिको अमेरिका का कहीं का है, सेंट्रल अमेरिका का है। इससे जो कलर निकलता है इसे बोलते हैं एनाटोडाई। यहाँ पर ये जो प्लांट है ये बिगजा है, ये मीडियम साइज का है, ज़्यादा से ज़्यादा तीन, साढ़े तीन, चार मीटर हाइट तक जा पाता है, मतलब एक इंसान की लगभग डबल हाइट का जा पाता है, ज़्यादा नहीं। अब इसमें होता क्या है कि इसका जो फ्लावर बनता है, मतलब जो फ्रूट बनता है, ये रहा इसका फ्रूट, तो फ्रूट का कोई मुद्दा नहीं है। फ्रूट के अंदर ये जो सीड बनते हैं, इसकी सीड की जो आउटर कवर है वो एक टाइप से पाउडर से चिपका होता है। अगर आपने इसके सीड को टच कर लिया तो पाउडर आपके हाथ में टच कर जाता है। तो ये जो पाउडर है बाद में क्या करते हैं, इसको पूरे को झाड़ा करके ये जो रेड कलर है उसे अलग निकाल लेते हैं। और फिर ये रेड कलर जो अपने महावर वगैरह में जो यूज करते हैं लेडीज अपने यहाँ नॉर्थ इंडिया में, तो ये उसमें यूज कर लेते हैं, कुछ सिंदूर वगैरह में भी यूज कर लेते हैं इसे। तो आपको याद रखना है कि ये जो एनाटोडाई है वो किससे निकलता है, वो मिलता है अपन को बिगजा और इलाना से। ढाक या पलाश के फ्लावर का आपको बात समझ में आई गई होगी। और तीसरा है कमेला डाई। कमेला डाई निकलती है मेलोटस फिलीपेंसिस से, कौन सी, कमला। अब इसके बाद डाई के बाद अपना आता है इसेंशियल ऑयल। देखो ऑयल दो टाइप के होते हैं, एक तो होता है फैटी ऑयल। फैटी ऑयल मतलब जैसे कि आपको सरसों का ऑयल है, ये ये फैटी ऑयल टाइप के है। अगर आप इन्हें रख दो हवा में ओपन करके, एक लीटर रख दोगे, चार दिन बाद भी वो एक लीटर ही मिलेंगे, वो उड़ते नहीं हैं। उनका जो वॉल्यूम है वो आपको वॉल्यूम सेम रहेगा, उसके वॉल्यूम में कोई ज़्यादा खास फ़र्क नहीं पड़ता। जबकि इसेंशियल ऑयल के साथ क्या होता है कि टाइम के साथ ही एवेपोरेट हो जाते हैं। जैसे आपकी परफ्यूम है वो इसेंशियल ऑयल में होता है, ऑयल है लेकिन वो एवेपोरेट हो जाते हैं। तो इसी टाइप के हम ऑयल फॉरेस्ट से भी निकालते हैं, फिर उनकी लिस्ट आ जाती है। और इसमें जो खासकर जिन्हें हम निकालते हैं वो ज़्यादातर ग्रासेस वगैरह बहुत ज़्यादा है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर है क्योड़ा, यानी कि फ्लावर से निकलने वाला ऑयल। आपने देखा होगा क्योड़ा की अगरबत्तियाँ आती हैं, तो एक्चुअली वो अगरबत्ती का जो मैटर है वो क्योड़ा का नहीं है, वो अगरबत्ती का जो भी है, जैसे कि गोबर वगैरह यूज कर रखा है या अदर चीज़ें हैं, लेकिन उसमें जो ऑयल यूज किया गया है मिक्सअप में वो क्योड़ा का ऑयल कर लिया गया है, जिससे उसकी जो स्मेल है वो क्योड़ा जैसी आती है। अब क्योड़ा का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, पांडानास टिंक्टोरिया। अब आपको ये याद रखना है। फिर कुछ ग्रासेस हैं जिनसे ऑयल निकलता है, इसमें है विटिवेरिया ऑयल या खस ऑयल, वो अपना विटिवेरिया जीजानॉइड्स है। सिट्रोनेला, इस पे याद रखो, ये है सिट्रोनेला ऑयल। सिट्रोनेला निकलता है सिम्बोपोगोन नॉर्डस है। यहाँ कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि यहाँ पर सिम्बोपोगोन की तीन स्पीसीज है। ये सिट्रोनेला है, नेला है, एक और ऑयल, ऑयल आएगा वो है सिट्रियोडोरा। जो सिट्रियोडोरा ऑयल है वो निकलता है अपना यूकेलिप्टस से, तो इसलिए इसमें कोई यहाँ पर ये रहा।
सिट्रियोडोरा ऑयल ये निकलता है यूकेलिप्टस सिट्रियोडोरा से। तो यहाँ सिट्रोनेला और सिट्रियोडोरा में कंफ्यूजन नहीं होना है। नेला मतलब जो नाले के किनारे हो रहा है, और वो ये नाले के किनारे मतलब यूकेलिप्टस नहीं, ये ग्रासेस वगैरह नाले नाले के किनारे उग रही हैं वो है। दूसरा इसी में आता है लेमन ग्रास, ये है फ्लैक्जियस। फ्लैक्जियस जो आता है वो है लेमन ग्रास, और इसी में जो आता है मार्टिनी जो मर जाए वो है पल्मा रोजा या जिंजर ग्रास ऑयल। ये सबसे ज़्यादा पूछा गई कि जिंजर ग्रास ऑयल किससे मिलता है, वो है सिम्बोपोगॉन मार्टिनी से। इंडिगो तो इंडिगो फेरा स्पीसीज से है ही अपनी। सैंडलवुड चंदन है उससे निकलता है, उसकी जो हार्टवुड है उससे निकाला जाता है। अगरवुड है, अगरवुड है एक्वलेरिया एगालोकास है, ये कई कई बार पूछा जा चुका है। इसके बाद यहाँ पर कपूर वगैरह है, सिनेमम है, मिंट है, इन सबको देख लो। यहाँ पर विंटर ग्रीन जो है गौलथेरिया फ्रेग्रेंटिसिमा, ये कई बार पूछा जा चुका है। रूट ऑयल की बात की जाए तो यहाँ पर कॉस्टस ऑयल पूछा जा चुका है कि कॉस्टस ऑयल किससे मिलता है। इसके बाद मेरे टाइम पे ये जो कोकम बटर है ये भी कई बार पूछी जा चुकी है, कोकम बटर किससे निकलती है। यहाँ एक बात और है, यहाँ पर है महुआ बटर, महुआ बटर और साल बटर। साल बटर निकलती है सूर्य रोबस्टा से, और ये महुआ बटर क्या है, मधुका इंडिका मतलब जो महुआ है उसका पेड़ होता है और उसके जो फल है काफ़ी बड़े बड़े होते हैं ऐसे। तो महुआ को एक टाइप से बोला जाए तो एमपी में खासकर जो छतरपुर टीकमगढ़ का एरिया है उनके लिए एक टाइप का वरदान बोलते हैं। क्यों? क्योंकि जब इसमें स्टार्टिंग में जब फ्लावरिंग आती है पेड़ में तो वो उसके जो फ्लावर है उसको फर्मेंट करके बनाते हैं दारू, मतलब जो लोकल है ड्रिंक बना लेते हैं। बाद में जब ये फ्लावर के बाद जब इसका सीड बनता है, मैच्योर होता है, तो सीड से निकालते हैं ऑयल, और उस ऑयल को यूज़ करते हैं, जैसे सरसों का ऑयल यूज़ किया जाता है इसी टाइप से ये ऑयल के रूप में इसे यूज़ कर लेते हैं। इसी में अगला अपना आ जाता है बम्बू। बम्बू और केन्स, एक और आएगा वो है केन्स। केन्स की जो प्रॉपर्टी है वो लगभग बम्बू जैसी ही रहती है, बस उसका थोड़ा ये जो गांठ वाला पार्ट है ये थोड़ा कम रहता है और स्ट्रेटनेस थोड़ी ज़्यादा रहती है। बम्बू में अपने पास क्या याद होना चाहिए, एक तो ये कि इसका जो स्टेम है उसे क्या बोलते हैं अपन, कल्म, और इसके बाद इसका जो रूट वाला पार्ट है इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं राइजोम। अक्सर जो हमारे पास क्वेश्चन आते हैं अपने एग्जाम में वो यही पूछा जाता है कि जो बम्बू है उसमें जो रिप्रोडक्शन यानी कि जो रीजनरेशन है वो किसके थ्रू किया जाता है, तो वहाँ पर राइजोम प्लांटेशन किया जाता है। इसके बाद अपने बम्बू के बारे में अगर कुछ ज़्यादा देखना है तो वो देखना है इसकी कुछ स्पीसीज। स्पीसीज में देखो आपको आईएफएस नहीं है जो आपको उनका डिस्ट्रीब्यूशन याद रखना पड़े। मोटे तौर पर देखा जाए तो यहाँ पर पहला ही तो स्पीसीज आपको याद रखनी है वो है अरुंडिनेरिया। अरुंडिनेरिया के बका की चलती रहेंगी, जैसे कि फलकाटा या स्पैथीफ्लोरा है।
अरुंडिनेरिया जो स्पीसीज है इसके बारे में इतना याद रखो कि ये स्पीसीज माउंटेन रीजन की है, हिमालय रीजन में ग्रो करती है। तो जो अपना अरुणाचल प्रदेश है वहाँ से लेकर के हिमाचल तक की जो पहाड़ी है तो अरुंडिनेरिया उग रहा होगा, इसलिए इसे कई बार बोलते हैं पहाड़ी बम्बू। अरुंडिनेरिया के बाद इसकी दो जीनस और हैं। जीनस में एक आता है, देखो आगे का होता है वो जीनस, तो जैसे अरुंडिनेरिया एक टाइप का जीनस हो गया, पीछे ये स्पीसीज है फलकाटा, ये भी अरुंडिनेरिया स्पैथिफ्लोरा, तो ये जीनस सेम है दोनों का, स्पीसीज अलग अलग है। तो वैसे ही दो जीनस और है, एक है बम्बूसा से शुरू होती है और दूसरा डेंड्रोकैलेमस से। तो ये जो डेंड्रोकैलेमस है इसमें जो जाइजेंटियस है, अब नाम में क्या है जाइजेंटियस, मतलब जाइजेंट मतलब बड़ा, जाइजेंट मतलब दैत्याकार। तो ये जो डेंड्रोकैलेमस जाइजेंटिया है, इसका जो बम्बू है वो सबसे बड़े साइज का बम्बू होता है, मतलब सभी बम्बुओं में सबसे बड़ा है जो है वो डेंड्रोकैलेमस जाइजेंटियस है। और बम्बूसा जो अरुंडिनेरिया है, इसी में आएंगे बम्बूसा, बम्बू वगैरह आ जाती है। तो ये जो अरुंडिनेरिया है इसको इसलिए याद रखना है क्योंकि इसे बोलते हैं थॉर्नी बम्बू, कटीला बम्बू होता है ये अरुंडिनेरिया, या बोलो कि अरुण है, अरुण जेटली है, थोड़ा कांटा लगाते थे, कोई भी आ गया तो उसका पंचर करते रहते थे, जो भी याद करना हो जैसे भी कर लो। इसी में एक आता है डेंड्रोकैलेमस स्ट्रिक्टस। देखो आदमी को सॉलिड होना पड़ता है तभी वो स्ट्रिक्ट हो पाएगा, ढीला आदमी, ढीला मतलब खोखला चीज़ें स्ट्रिक्ट नहीं हो सकती। तो वो वैसे ही है, ये जो सॉलिड बम्बू बोलते हैं, जो डेंड्रोकैलेमस स्ट्रिक्टस है इसे बोलते हैं सॉलिड बम्बू। इसी में एक आता है ओकलेंड्रा ट्रावनकोरिया। अब आपको पता है ट्रावनकोर कहाँ है, केरल में। तो ओकलेंड्रा ट्रावनकोरिया कहाँ पर होगी, साउथ इंडिया में, मतलब जो अपना मालाबार रीजन में है, मतलब केरल है, कर्नाटक है, तमिलनाडु है। तो जो अपना साउथ इंडिया है वहाँ पर उगने वाली इस रीजन में जो बम्बू की स्पीसीज है जो डोमिनेंट है वो है ओकलेंड्रा ट्रावनकोरिया। बकाया कि यहाँ पर बम्बू के खाली पीली की चीज़ है, नहीं टाइम मिले तो याद कर लेना, ज़्यादा को हर चीज़ को याद रखने की ज़रूरत है नहीं। बम्बू में मैंने जैसे आपसे बोला था कि दूसरा आता है कैन, कैन को एक टर्म और यूज किया जाता है जिसे बोलते हैं रेटन। कैन के लिए हमारे लिए इम्पोर्टेंस क्या है, यहाँ पर तीन चीज़ें याद रखना है। पहला यह है कि घर के जो बहुत सारे प्रोडक्ट बनते हैं, जैसे कि ये बन रहा है अपना, या फिर चेयर वगैरह बनती है, ये अपन को लगता है कि बांस की अजीब टाइप का बांस है, एक्चुअल में ये बांस नहीं होता है, ये, ये रेटन यानी कि कैन होते हैं। दूसरा याद रखना है इसमें कि इनका जो कैन है ये फैमिली मतलब इनका जीनस क्या है, तो जीनस इन सब का कैलेमस से शुरू होता है, कैलेमस ये, कैलेमस वो, कैलेना फलाना ढमका चलता रहेगा। तो हमारा बस इतना याद रखो कैलेमस यानी कि कैन क्या है, रेटन्स भी बोलते हैं, इनको हम किस में बनाने में यूज करते हैं, और इनका तीसरा जीनस क्या होता है। इतना याद हो गया अपना कैलेमस का काम हो जाता है।
अब बम्बू कैंस के बाद अपना अगला जो मुद्दा आता है वो आता है बीड़ी का, क्योंकि सेंट्रल इंडिया में बीड़ी का इंडस्ट्री का काफ़ी बड़ी है, जिसमें सबसे ज़्यादा जो आता है वो है अपना तेंदू पत्ता। तेंदू पत्ता से दो क्वेश्चन आते हैं। एक तो आता है आपको कि इसका साइंटिफिक नेम क्या है, तो वो है डायोस्पायरस मेलेनोजाइलन। दूसरा पूछा जाता है इसकी फैमिली, फैमिली है इसकी एबनेसी। ये दोनों ही रट्टा मारना है, कई बार पूछे जाते हैं। ये हालांकि बीड़ी बनाने के लिए इसके अलावा भी बहुत सारे प्लांट हैं, जिसमें ये पेलिस्टिग्मा रेसिमोसस है, अदर भी प्लांट है, लेकिन बेसिकली जो बनती है अपने यहाँ 99% जो बीड़ियाँ बनती है वो ये तेंदू पत्ता से ही बनती हैं। तो यहाँ पर जैसे ट्राइबल्स हैं वो तेंदू पत्ता को कलेक्ट कर रहे हैं, फिर बाद में उसे प्रोसेस करेंगे, काटेंगे और फिर उसकी बीड़ी बना देंगे। पीते भी वही ज़्यादा है। बीड़ी के अलावा अपने जो सिलेबस है उसमें कुछ कॉमर्शियल इंपॉर्टेंस टाइप के जो अदर लिंक इंडस्ट्री है वो चीज़ है। अब जैसे इसमें हनी भी है, अब हनी भी यहाँ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आपको मैंने बोला था हनी भी जो है उसका आपको बस थोड़ा बेसिक समझना होगा। उससे पहले अपन लाख को देख लेते हैं। जैसे हनी भी है वैसी लाख है। लाख का क्या होता है, एक इंसेक्ट होता है, और इंसेक्ट जो है अगर यहाँ इमेज हो, हाँ ये है, ये जो इंसेक्ट है ये कुछ टाइप की सीक्रेशन करता है, वो सीक्रेशन को यहाँ ब्रांच पे चिपका देता है, तो इसे बोलते हैं लाख। अब ये जो सीक्रेशन कर रहा है ये तो एक्चुअल में ये अपना घर बनाने के लिए कर रहा है, लेकिन बाद में हम इसे छुड़ा लेते हैं और इससे बनती हैं, जैसे चूड़ियाँ वगैरह बनाने में यूज़ कर रहे हैं, तो फिर पूरा का पूरा इसका लाख का सिस्टम ही शुरू हो गया कल्टीवेशन का। अब अपने क्या इंपॉर्टेंस है, पहला ये है कि लाख है क्या। लाख एक टाइप का रेजिन है। अभी तक अपन ने जो भी रेजिन पढ़े हैं वो सबके सब प्लांट से थे, जिसमें एक तो चीर पाइन वगैरह जो पाइनस के चार स्पीसीज पढ़े थे उनसे निकाल रहे थे रेजिन, या अदर थे। अपने पास सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि रेजिन जो कि एनिमल ओरिजिन है, तो ये जो लाख है वो ऐसा अकेला मतलब है जो प्लांट ओरिजिनेट रेजिन नहीं है, ये एनिमल से ओरिजिनेट रेजिन है। तो ये सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आ चुका है। दूसरा क्वेश्चन आता है कि इंडिया में मतलब ग्लोबल लेवल पे लाख का सबसे ज़्यादा प्रोड्यूसर कौन है, तो वो भाई हम ही है। ऐसा क्यों है? क्योंकि चूड़ियाँ वगैरह हम ही पहनते हैं और हमें दर तरीके से लाख की ज़रूरत होती है। तो जब मार्केट है हमारे यहाँ, डिमांड ज़्यादा है तो प्रोडक्शन अपने आप ज़्यादा होगा। तीसरा जो क्वेश्चन आता है वो ये है कि ये जो लाख का प्रोडक्शन है वो कौन करता है, तो लाख का प्रोडक्शन करता है एक इंसेक्ट जिसका नाम है लेसीफर लाका। ये जो इंसेक्ट था यहाँ पर इसका नाम है लेसीफर लाका और इस इंसेक्ट को रट्टा मार लेना। अब यहाँ पर यह है कि ये इंसेक्ट कौन कौन से पेड़ पे उग जाता है, क्योंकि देखो हर आदमी हर पेड़ पे तो नहीं बैठेगा। ये इंसेक्ट भी कुछ पेड़ों को प्रेफर करता है, कुछ को नहीं। तो ये जिनको प्रेफर करता है लेसीफर लाका, उनमें अपने लिए क्या है, एक तो पलाश है, दूसरा बेर है, तीसरा कुसुम है। कुसुम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ये पहले तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अक्सर पूछे जाते हैं।
अपने लिए कौन से इम्पोर्टेंट है, इसमें एक तो खैर है और बबूल, ये तो दो हैं ही। इसके अलावा अपने यहाँ होती है खिजरी, यहाँ पर नहीं लिखा है, लिख लो यहाँ पर, प्रोसोपिस सिनरेरिया, राजस्थान का खिजरी प्लांट है, इस पे भी लाख हो जाता है, तो क्योंकि वो वहाँ पर होता है इसलिए अपने मतलब का है यहाँ। तो खिजरी यानी कि किस प्लांट जो है जिस पे ये लाख का कीड़ा उगता है वो कौन-कौन से प्लांट है, वो होस्ट प्लांट, वो ये कैटेगरी रही। लाख के बाद, लाख में ही सॉरी दो चीज़ें और हैं, लाख की किस्में हैं, इसकी दो किस्में होती हैं, एक है कुसमी और एक है रागनी, इसकी दो है। आपको ऐसे भी क्वेश्चन मिल जाएगा कि क्वेश्चन में लिख रखा है कि कुसमी और रागनी क्या है, तो बाद में लिखा मतलब ऑप्शन मिलेंगे कि ये लाख की दो किस्में हैं। अब मतलब दो अलग-अलग टाइप के कीड़े हैं और उन्हीं के फिर कीड़ों का फिर साइकिल होती है, इनकी छः मंथ की साइकिल है। तो अब जैसे अपना मंथ ले लो, ये ले लो, अगर अपना घड़ी के हिसाब से बारह का ले लो तो जनवरी फरवरी मार्च आ गया अपना, अप्रैल मई और जून आ गया, दो इस टाइप के होंगे और दो इस टाइप से। अब अगर जो कुसमी है यहाँ पर जो अपना जून और जुलाई, तो ये जो जून जुलाई है, अगर यहाँ पर कुसमी को ले लो तो इसका अगर यहाँ पर जेठ है तो इसका ये वाला जो पीरियड है इसमें उसका दिसंबर जनवरी में होगी अघन, तो अघनी और जेठ ये किसकी है, ये है कुसमी। और इसी टाइप से इस साइड का जो बनेगा वो बनेगा रागनी का। तो इस टाइप से दो वैरायटी हैं और वो साल में मतलब छः महीने की क्रॉप है, तो हर छः महीने बाद उनका रोटेशन आ जाता है। तो जो अगर इधर दे गई एक बार हार्वेस्टिंग, दूसरी हार्वेस्टिंग इसकी अगहन में होती है और इधर उसकी होती है जेठ में। और जो रागनी वैरायटी है उसकी एक तो बैसाखी मतलब अपनी होली के टाइम पे उसकी हार्वेस्टिंग होती है और दूसरी इधर कार्तिक के टाइम पे होती है, मतलब जो अपनी कार्तिक में जब फसल बोई जाती है, गेहूँ बोया जाता है, उस टाइम पे इसकी हार्वेस्टिंग होती है। यहाँ पर एक ये है कि अपने यहाँ इंडिया में जो ज़्यादातर प्रोड्यूस होती है वो अपनी ये रागनी होती है नाइन्टी परसेंट तक। इसके बाद एक लास्ट में अपना कत्था और कच आता है, जिसमें जो अकेसिया कटेचू और चुंडा के बारे में पहले ही बता चुके थे। इसमें वही है कि जो अपने पास अकेसिया कटचू है उसकी लकड़ी लेंगे, लकड़ी को छोटे छोटे चिप्स में काटेंगे, फिर उसे बॉयल करेंगे और पानी जो है उसे मतलब चिप्स को जो बॉयल हो चुकी है उन्हें निकाल देंगे और पानी को बॉयल करके फिर उससे कत्था निकाल लेंगे। अब क्योंकि कत्था जो अभी निकला उसमें बहुत कुछ चीज़ें हैं, जब उसे प्रोसेस कर देते हैं तो उससे निकलता है अपना कच।
तो दोनों एक ही जगह से हैं। अब यहाँ अपन मोटे तौर पे जो बेसिक चीज़ें हैं वो पढ़ चुके हैं। अब कुछ चीज़ें हैं जो एनिमल प्रोडक्ट हैं। एनिमल प्रोडक्ट में एक तो आता है अपना हनी बी। ये हनी बी में बाई का कोई मतलब नहीं है। एक तो क्या है अपने हनी बी शहद। हनी बी के बारे में बात की जाए तो जो हनी बी होती है उसका जो साइंटिफिक नेम है वो काफ़ी है, चार टाइप की हनी बी होती हैं। उनमें इनके जो आगे चलेंगे वो अलग है। यहाँ पर एपिस डोरसेटा, इस नाम को याद रख लेना, क्योंकि जो क्वेश्चन आते हैं उसमें यही आता है कि हनी बी का साइंटिफिक नेम है, तो अपन को एपिस डोरसेटा उस, उसमें ऑप्शन में मिल जाता है। दूसरा आपसे जो क्वेश्चन आता है, जैसे दूसरी इसकी जो स्पीसीज है वो है एपिस इंडिका, तो अपन को एपिस याद रखो, उससे काम हो जाता है। दूसरा हनी बी पालन को क्या बोलते हैं, मधुमक्खी पालन के साइंस को क्या बोलते हैं, तो क्योंकि एपिस इसका जीनस है तो उसी से बनता है एपीकल्चर। तो हनी बी जो पालन है उसे एपीकल्चर बोला जाता है। वैसी सिल्क है, सिल्क का जो कीड़ा होता है ये वाला है, इसे हम बोम्बैक्स मोराई इसका साइंटिफिक नेम है। मतलब ये नहीं, इसकी चार पांच वैरायटी हैं। एक वो कीड़ा जो मलबरी पे उगता है उसको बोलते हैं बोम्बैक्स मोराई। मोराई जो टर्म है वो मलबरी से ही लिया गया है। इसके जो सिल्क कल्टीवेशन है उसको बोलते हैं सेरीकल्चर। आइवरी वगैरह हम एलिफेंट वगैरह से मिल जाती है हमें। इसके अलावा कुछ और चीज़ें हैं जो बच गई हैं, जैसे कि कुछ में सोप नट है जिनसे अपन पुराने ज़माने में निरमा जब वगैरह नहीं चलते थे जो आज चलते हैं, तो उस टाइम पे इस टाइप के कपड़े धुलने के काम में यूज करते थे या बाल धुलने के काम में यूज करते थे, खासकर बाल के लिए जो सीकाकाई है उनमें करते थे। तो ये जो अकेसिया कॉन्सिन्ना है इसको बोलते हैं सीकाकाई। बाद में इसकी जो पॉड है उनको पीस करके इस टाइप का पाउडर बना लेते थे और फिर उसे पानी में घोल के फंसू करा जाता था, तो बाल धुलने के काम में आते थे। यहाँ पर एक है सेपिंडस इंडिका होगा या सेपिंडस म्यूक्रोसी होगा, कुछ भी होगा, यहाँ सेपिंडस मिल जाएगा। ये सेपिंडस जिसे अपन बोलते हैं, जिसे आ, रीठा बोलते हैं, क्या बोलेंगे इसे, रीठा। ये रीठा के पेड़ होते हैं, उसके ये फ्लो जो पॉड है, फ्रूट जो है वो है ये। अब रीठा को आप समझ में आया होगा, बहुत सारे लोग आज भी रीठा को यूज करते हैं बाल धुलने के लिए। पहले एंशिएंट टाइम से हम रीठा को एज ए सोप में यूज किया जाता है। दूसरा रीठा का एक और यूज करते हैं कि जो आपने रसगुल्ले खाए होंगे, सफ़ेद वाले जो हैं रसगुल्ले, वो फुलाते जो है ना वो रीठा से ही फुलाते हैं। एक इसी में आता है मार्किंग नट, सेपिंडस ये सेमिकार्पस एनाकार्डियम। मार्किंग नट का पर्पज़ ये है कि इसकी जो इंक है, एक्चुअल में इसके जो सीड वगैरह जो फ्रूट हैं उनको एक टाइप से हम पेस्ट बना लेते थे, जूस बना लेते थे और इसका यूज करते थे। जैसे कपड़ा रंगते हैं तो कपड़े पे कोई डिज़ाइन बनानी है तो डिज़ाइन बनाने में यूज में करते थे, इसलिए इसका नाम पड़ गया मार्किंग नट।
एक और है एस्चिमिनी एस्पेरा, इससे हम बोलते हैं सोला पिथ। बस इतना याद रखो कि सोला पिथ किससे मिलता है। सोला पिथ एक टाइप का फ्लॉस है, मतलब एक टाइप से ऐसा कंटेंट है जिसका आपको कहीं भरने के काम में यूज़ होता है। जैसे अगर आपको ऐसी कोई ज़बरदस्ती का ऐसा कोई फ्लावर बनाना है या ऐसी टोपी बनानी है, एक टोपी मतलब बाहर से कपड़ा है लेकिन बीच में ये सोला पिथ भर रखा है जो फुसफुसा सा हो, जो कॉटन नहीं है लेकिन कॉटन जैसे ही हो, तो वो ये सोला पिथ बोलते हैं। इसके अलावा अपना अब लास्ट है वो है अपने बीड सीड, मतलब वो सीड जिनको हम एज ए दाना गुड़िया की तरह यूज करते हैं और उन्हें ज्वेलरी के साथ मिलके पहनते हैं। अब इनमें अपने पास यहाँ पर तो बहुत सारे हैं, लेकिन यहाँ पर आपको दो इम्पोर्टेंट है जिन्हें याद रखना है। उनमें पहला याद रखना है एबरस प्रिकेटोरिया, इसको बोलते हैं गोमची, या इसका दूसरा नाम है क्रैब आई। और दूसरा जिसे याद रखने की आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो है इलियोकार्पस स्फेरिकस। इसको तो याद रखना ही रखना है, कुछ याद रहे या नहीं। ये अपना क्या है, रुद्राक्ष। अब यहाँ पर अपना ये वाला जो पार्ट है वो कंप्लीट हो गया है। आप समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने जो बताया एक्चुअली कुछ समझाया नहीं है आपको। यहाँ पर आपको ये बताया है कि किस पे क्वेश्चन आते हैं, किस पे नहीं आते हैं, क्या आपको याद रखना है, क्या याद नहीं रखना है। इस पार्ट में अगर कोई कन्फ्यूजन है तो आप पूछ ही लोगे। इस वीडियो के साथ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पिछले क्वेश्चन है जो आपको नोट्स प्रिपेयर किए जा रहे हैं, जिसका मैंने आपसे बोला था कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को चैप्टर वाइज या सब्जेक्ट वाइज उन्हें अरेंज करेंगे, तो उसी का काम चल रहा है। फाइनल अभी नहीं हुआ है, लेकिन यहाँ पर लगभग आपको सौ सवा सौ के समथिंग क्वेश्चन जो हैं इसी टॉपिक के वो इकट्ठे किए जा चुके थे, तो इसी के साथ आपको वो दिए जा रहे हैं, जिससे आपको एक्चुअल में आइडिया आ जाए कि एक्चुअल में क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं।